हाय गाइस, आपका हमारा यूट्यूब चैनल में फिर से एक बार स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त खादर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की इस video me मैं आपको बताने वाला हूं कि इंडिया का मतलब मतलब इंडिया का फुल फॉर्म क्या होता है इंग्लिश में और हिंदी में। इस video me मैं आपको पूरी तरीके से बताऊंगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन प्रेस कर दो और वीडियो को लाइक कर दो दोस्तों। तो चलिए इस video को मैं अभी शुरू करता हूं और अंत तक देखिए दोस्तों, बहुत शॉर्ट वीडियो है। तो इंडिया का लॉन्ग फॉर्म क्या है दोस्तों, ये अभी इंडिया शॉर्ट फॉर्म है, अभी ये लॉन्ग फॉर्म क्या है मैं आपको बताता हूँ, देखते रहिए। आई फॉर इंडिपेंडेंट मतलब स्वतंत्रता, मतलब आज़ादी, और एन फॉर नेशनल मतलब एक राष्ट्रीय, हिंदी में अनुवाद होता है राष्ट्रीय, और डी फॉर डेमोक्रेटिक और इसका हिंदी में अनुवाद होता है लोकतांत्रिक अधिकार, मतलब आई फॉर इंटेलिजेंट मतलब बुद्धिमान, मतलब शार्पनेस, होशियार, और ए फॉर एरिया मतलब क्षेत्र, मतलब जगह को हम लोग कहते हैं एरिया। और यहाँ पर देखिए इंडिया का मैं पूरा भी बता देता हूँ, independent, national, democratic, intelligent area, तो ये है पूरा। अब इसमें हिंदी में देखिए इंडिया का मतलब स्वतंत्रता, राष्ट्रीय, लोकतांत्रिक, बुद्धिमान क्षेत्र। तो फ्रेंड्स लाइक करना मत भूलिएगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना और बेल का आइकन प्रेस कर दो दोस्तों। फिर मैं नए वीडियो के साथ नए टॉपिक के साथ मिलता हूँ। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।